Hello students, welcome all of you in Education Rise. My name is Vardaram. आज हम करेंगे idgah पाठ के प्रश्न उत्तर। लेखक हैं इसके मुंशी प्रेमचंद। हमने एक वीडियो इसका पहले अपलोड कर चुका है। आज हम इस सेकंड पार्ट में जो शेष बचे प्रश्न हैं उनको लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। आपकी परीक्षा में एक प्रश्न पूछा जाता है सप्रसंग व्याख्या करने के लिए गद्यांश से। पहला है, कई बार यही क्रिया होती है, आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए हैं। इसके हमें सप्रसंग व्याख्या करनी है, जिसमें सबसे पहले लिखा जाएगा संदर्भ। इसमें हम लिखते हैं, यह गद्यांश प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी idgah से लिया गया है। इसके बाद हम लिखेंगे प्रसंग। प्रसंग में ये लिखा जाता है कि इस पूरे गद्यांश का जो सार होता है एक या दो लाइन में हमें लिखना होता है। हम लिखेंगे इस गद्यांश में सामूहिक रूप से नमाज अदा करने का दृश्य दिखाया गया है। नमाज अदा करने के दौरान जब एक साथ सारे सिर नीचे झुकते हैं और फिर ऊपर उठते हैं, उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। लेखक ने नमाज अदा करने की प्रणाली का बड़े ही आकर्षक ढंग से वर्णन किया है। व्याख्या करेंगे हम। व्याख्या में लिखना है कि नमाज अदा करते समय एक साथ असंख्य लोग अपने सिर सिजदे में एक साथ झुकाते हैं। वे एक साथ खड़े होते हैं और फिर एक साथ झुक जाते हैं। तो ये जो क्रिया होती है नमाज अदा करने के दौरान एक साथ सबका सिर झुकाना, पुनः एक साथ जो है सिर को ऊपर उठाना, इस क्रिया को लेखक ने यहाँ पर बड़े रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है, जिसका हम वर्णन कर रहे हैं। सभी के द्वारा ये क्रिया कई बार दोहराई जाती है और इस क्रिया को देखकर लगता है कि मानो बिजली के बल्ब एक साथ जलते हैं और बुझते हैं। जिस तरीके से रोशनी जलाने के लिए हम बल्ब जलाते हैं और कई बल्ब यदि एक साथ यदि हम एक ही स्विच से ऑन करते हैं, उन्हें जलाते हैं और फिर यदि एक ही स्विच से उन्हें बुझाते हैं तो एक साथ जलना, उन इतने स्विचों का एक साथ बुझना, ऐसी प्रक्रिया ये लग रही थी। उनकी यह क्रिया चलती रहती है। यह दृश्य बहुत ही मनोहर है। लोगों की एक साथ इस प्रकार की क्रिया मन को श्रद्धा और आनंद से भर देती है। यह क्रिया सभी के अंदर भाईचारे की भावना का निर्माण करती है। ऐसा लगता है मानो सभी मानवों की आत्माओं को एकता के धागे में पिरो दिया गया हो, क्योंकि एक साथ ये क्रिया हो रही थी तो ऐसा लगता है कि सभी आत्माएं जुड़ी हुई हैं, किसी एक धागे में पिरोई हुई हैं। जैसे माला के धागे में मोती के दाने, जैसे किसी आ, माला में जो जितने मोती होते हैं वो उस एक ही डोरी से आ, सारे के सारे मोती जो है वो संचालित होते हैं। यहाँ पर भी ऐसा लग रहा था जैसे किसी एक धागे में ये सभी मोती, सभी आत्मा रूपी मोती पिरोए गए हैं।
विशेष, लेखक ने idgah में नमाज अदा करने के दृश्य का बहुत ही सुंदर ढंग से वर्णन किया है और यहाँ पर रूपक एवं उपमा अलंकारों का प्रयोग हुआ है। दूसरा अगला प्रश्न, बुढ़िया का क्रोध स्वाद से भरा हुआ, इसका हमें इसके सप्रसंग व्याख्या करनी है इस गद्य की। सबसे पहले हम लिखेंगे संदर्भ। यह गद्यांश प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी idgah से लिया गया है। प्रसंग में लिखना है, इस गद्यांश में अमीना अपने पोते हामिद के हाथ से चिमटा देखकर, हामिद के हाथ में चिमटा देखकर हैरत और शोक में पड़ जाती है। हामिद जब मेले से आता है और उसके हाथ में देखा कि उसके हाथ में एक चिमटा है, तो पहले तो देख करके हैरत में पड़ जाती है, उसे आश्चर्य होता है, थोड़ा सा उसे दुख भी होता है। एक छोटा सा बच्चा खाने खिलौने के लालच को छोड़ करके उसके लिए एक चिमटा खरीद लाया अपनी दादी के लिए, तो दादी भाव विभोर हो जाती है। इसी बात का यहाँ पर वर्णन किया गया है कि पहले वो क्रोधित होती है, लेकिन उसका जो भाव था बच्चे का चिमटा खरीदने का, उस भाव को जब दादी को पता चलता है तो दादी एकदम भाव जो है, दादी एकदम पिघल जाती है। वो इस बात का वर्णन यहाँ पर किया है। दादी ने जब हामिद से चिमटा लाने का कारण पूछा तो उसका जवाब बहुत ही मासूम और समझदारी भरा था। अपनी दादी के हाथों को रोटी सेकते समय जलने से बचाने के लिए वह चिमटा ले आया। उसे पता था कि जब दादी रोटी बनाती थी तो वह हमेशा देखता था कि दादी के हाथ तवे पर जल जाते थे। इस बात को ध्यान में रख करके उसने बड़ी समझदारी दिखाते हुए दादी के हाथ न जलें इसके लिए वो चिमटा खरीद लेता है, न कि अपने तीन पैसे, जो उसके पास तीन पैसे थे वो न तो खिलौने खरीदने में बर्बाद करता है, न ही कोई मिठाई खाने में बर्बाद करता है। दादी हामिद की बातें सुनकर भावुक हो गई। यह बात सुनकर उसका सारा गुस्सा जाता रहा और स्नेह तथा ममता से भर गई। वह प्रसन्नता के कारण कुछ बोल नहीं पा रही थी। इतनी खुशी हो रही थी दादी के मन में कि उसे कुछ भी बोल नहीं पा रही थी, लेकिन उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। वह बस हामिद को देखे जा रही थी। दादी स्नेह रस से भर गई थी। वो मजबूत, स्वादिष्ट और रस से परिपूर्ण था। वे हैरान थी कि इतने छोटे बच्चे की भावना कितनी सत्य और समझदारी से युक्त है। विशेष में लिखना है कि लेखक ने दादी के मनोभावों का सुंदर चित्रण किया है और गद्य की भाषा बहुत ही सरल है। अगला प्रश्न लेंगे हम छठा। हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या क्या तर्क दिए? जब हामिद चिमटा लाया तो उसके जो साथी थे, जो उसके दोस्त थे, मित्र थे, उन्होंने पूछा कि अरे तू ये क्या ले आया, क्या ये तेरे लिए खिलौना है, क्या करेगा तू इससे? तो अपनी बात को सिद्ध करने के लिए वो क्या क्या जो है उसके प्रमाण देता है, उसके पक्ष में क्या क्या बात करता है, इसकी हमें यहाँ पर बात करनी है। हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करने के लिए निम्नलिखित तर्क दिए थे। हामिद ने कहा कि खिलौने यदि गिरे तो बहुत जल्दी नष्ट हो जाते हैं, परंतु चिमटा गिरने से नहीं टूटता है, यह हमेशा चलता रहेगा। मेरा चिमटा नहीं गिरेगा, मेरा मेरा चिमटा टूटेगा नहीं यदि गिर भी जाता है तो, लेकिन यदि खिलौना गिर गया तो गिरते ही टूट जाएगा। और ऐसा हुआ भी था, जब बच्चे घर पहुंचे तो एक दूसरे के हाथ से लेने के चक्कर में बच्चों के जो है वो खिलौने टूट गए थे थोड़ी देर में।
दूसरा पॉइंट है, उसने सोचा कि दादी चिमटे को देख करके उसे खूब आशीर्वाद देगी। कितना समझदार बच्चा था कि जैसे ही मेरी दादी मेरे चिमटे को देखेगी मुझे आशीर्वाद देगी, मुझे दुआएं देगी। चिमटे को देखकर उसकी दादी बहुत प्रसन्न हो जाएगी और लोगों के सामने उसकी बहुत ज़्यादा प्रशंसा करेगी, ऐसा उसने सोचा था। हुआ भी ऐसा ही था। और अगला पॉइंट है कि मौसम के कारण, किसी भी प्रकार का मौसम हो, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, है ना, कोई भी मौसम हो, चिमटा खराब नहीं हो सकता, बल्कि जो खिलौने लाए थे वो तो खराब हो जाएंगे, वह यह हमेशा काम आएगा। और चौथा पॉइंट है कि हामिद का मानना था कि चिमटे का कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका उपयोग खिलौने के रूप में, इसका रोटी बनाने के समय और कई सारी चीज़ों में इसे हथियार के रूप में भी उपयोग किया जा सकता है। ये सारे प्रमाण वो देता है। अगला प्रश्न है, गांव से शहर जाने वाले रास्ते के मध्य पड़ने वाले स्थलों का वर्णन लेखक ने किया है, मानो आंखों के सामने चित्र उपस्थित हो रहा हो। अपने घर और विद्यालय के मध्य पड़ने वाले स्थानों का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। देखिए बच्चों, वैसे तो ये प्रश्न इस प्रकार है कि इसका इसका अपने आधार पर उत्तर देना है, तो इसका कई प्रकार से हम उत्तर दे सकते हैं। मैंने मेरी तरफ से ये उत्तर देने का प्रयास किया, आप लोग अपनी तरफ से दीजिए। जैसे हमें ये बताना है कि मेरे घर से और विद्यालय के बीच में पड़ने वाला जो पड़ने वाले जो स्थान है अलग अलग, उसका वर्णन करना है। तो मेरे घर और विद्यालय के मध्य चार किलोमीटर का फासला है। मैं गांव में रहता हूँ। इसके मध्य में, यानी मेरे विद्यालय और मेरे घर के मध्य में हमारे इलाके का मुख्य बाजार पड़ता है और फिर बाजार के बाद फिर आता है हमारा स्कूल। हम अपने मकान की गली से निकलकर, यानी हम जिस मोहल्ले में रहते हैं वहाँ से जैसे ही हम आगे निकलते हैं तो इस मुख्य बाजार की सड़क पर पहुँच जाते हैं। मतलब उसके बाद एक सड़क आ जाती है, एक डामर वाली रोड आ जाती है, ठीक है। इसके दोनों ओर आम वाले तथा केले वाले ठेला लगाकर बैठे रहते हैं। जैसे ही हम हमारी जो गली होती है, हम हमारी जो गांव की जो गली है उसे निकल करके हम जैसे ही मुख्य सड़क पर आते हैं तो वहाँ पर दोनों तरफ जो है लॉरी लिए हुए खड़े रहते हैं, ठेले वाले जो है ठेला लिए हुए खड़े रहते हैं। गली से दाईं ओर मुड़ने पर मुख्य सड़क आती है। इसकी एक और छोटे छोटे ढाबे बने हुए हैं जहां बाजार में काम करने वाले मजदूर दोपहर के समय खाना खाने आते हैं। एक तरफ होटल है, होटल मतलब जो ढाबे टाइप होटल होती है ना वो, जहां पर मजदूर लोग जो दिन में वहां पर खाना खाने के लिए आते हैं। हम जब सुबह जाते हैं तो ये स्थान सुनसान होता है, क्योंकि सुबह खाना खाने वालों की यहाँ इतनी भीड़ नहीं होती है। दोपहर के समय लोग खाना खाने के लिए आते हैं, लेकिन विद्यालय से लौटते समय यहाँ पर बहुत भीड़ होती है। कुछ दूर कुछ दूरी पर जाने पर हमें फिर दाईं ओर जाना पड़ता है, जिसमें एक और मुख्य सड़क आती है। यह मुख्य सड़क बहुत लंबी है। इसके दोनों ओर सरकारी कॉलोनियों की कतारें हैं। बीच सड़क पर आगे चलकर बाईं ओर एक मंदिर है। इस तरीके से आप अपना वर्णन कर सकते हैं कि आपको क्या क्या, आप क्या क्या देखते हैं, ठीक है। तो कहीं लिखना है ढाबे हैं, कहीं मंदिर हैं, कई प्रकार की जो है आप लिख सकते हो कारखाने भी हैं, कई छोटी मोटी किराने की दुकान है, कई फल सब्जियों की दुकानें हैं, सुंदर सुंदर पेड़ खड़े हैं, लोगों के खेत हैं, इस प्रकार का आप वर्णन कर सकते हो। उस मंदिर के बाहर पानी का एक बर्मा बना हुआ है, बच्चे प्राय इसे चलाकर भाग जाते हैं। आगे चलने पर इसी सड़क के ऊपर एक बहुत बड़ा पुल बना हुआ है जिस पर से गाड़ियां गुजर जाती हैं। यहाँ पर दोनों ओर कचौरी और रसगुल्ले वाले साइकिल पर अपना सामान लेकर खड़े मिलते हैं। यहाँ पर छाया होती है, अतः इस स्थान पर आराम करने के लिए लोग बैठते हैं और इसके 50 कदमों की दूरी पर हमारा विद्यालय आता है। यही मेरे घर से विद्यालय का विद्यालय जाने का मार्ग है। अगला सातवां प्रश्न है, बूढ़े हामिद ने बच्चे हामिद बूढ़े हामिद ने बच्चे हामिद का पाठ खेला था, बुढ़िया अमीना बालिका अमीना बन गई। इस कथन में बूढ़े हामिद और बालिका अमीना के लेखक का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, हामिद बहुत छोटा था, मतलब एक बच्चा है और इतनी छोटी उम्र में वो जो समझदारी दिखाता है उस समझदारी की वजह से यहाँ पर उसे जो है बूढ़े हामिद का नाम दिया गया है लेखक ने। वह अन्य बच्चों के समान ही था। उसकी उम्र पैसों की अहमियत और घर वालों की ज़रूरतों को समझने की नहीं थी। उसकी उम्र जो थी वो पैसों की अहमियत समझने की नहीं थी, घर वालों की ज़रूरत समझने की नहीं थी, क्योंकि अभी वो काफ़ी छोटा था। परंतु हामिद इतना समझदार था कि उसने ये बातें समझी और पैसों को व्यर्थ में नष्ट नहीं किया। उसने कोई खिलौना नहीं खरीदा, उसने कोई मिठाई नहीं खाई, उसने बिना मतलब की कोई चीज़ नहीं खरीदी। तीन पैसे जो उसके पास थे उनको उसको बचाया उसने। हामिद ने मेले में खिलौने न खरीदकर अपनी दादी के काम को सरल बनाने के लिए चिमटा खरीदा। दादी के हाथ नहीं जले इस, इस, इसके लिए उसने एक चिमटा खरीदा। दूसरे बच्चों ने खाने पीने का या फिर खेलने का सामान लिया, परंतु हामिद ने ऐसा नहीं किया। उसने एक बड़े व्यक्ति के समान घर की ज़रूरतों में ही पैसा खर्च किया, आलतू फालतू की कोई चीज़ उसने नहीं खरीदी। इसीलिए लेखक ने उसे बूढ़ा हामिद कहा है, क्योंकि वह एक बच्चे की तरह नहीं बल्कि एक समझदार व्यक्ति व्यक्ति की तरह सोचता था। उसने ऐसा किया भी था। उसे अपनी जिम्मेदारियों का और घर की स्थिति का भली भांति ज्ञान था। दूसरी तरफ हम बात करेंगे अमीना की। बूढ़ी अमीना अपने पोते द्वारा किए गए इस काम को देख करके बहुत ही प्रसन्न हुई और भावुक हो गई। उसे इस बात से दुख भी पहुंचा कि अपना छोटा सा पोता, जिसे कुछ खिलौने चाहिए, जिसे कुछ खाने पीने का सामान खरीद लेना चाहिए था, वहाँ वो ऐसा नहीं किया उसने। जहाँ तक दुखी थी वह एक बच्चे की तरह हैरान भी थी। वह बच्चों के समान रोने लगी। वह भूल गई कि वह इस उम्र में हामिद से बहुत बड़ी हैं, इसलिए लेखक ने अमीना को छोटी बच्ची कहा है, बालिका अमीना कहा है।
अगला प्रश्न है, दामन फैलाकर हामिद को दुआएं देती जाती थी और बड़े बड़े आंसू की बूंदें गिराई जाती थी। हामिद इसका रहस्य क्या समझता? लेखक के अनुसार हामिद अमीना की दुआओं और आंसुओं के रहस्य को क्यों नहीं समझ पाया? कहानी के आधार पर स्पष्ट कीजिए। देखिए, अमीना ने हामिद को उसके माता पिता के बारे में झूठ कहा था। हामिद तो जब छोटा था, हामिद को नहीं पता था उसके माँ बाप कहाँ हैं, लेकिन जैसे थोड़ा सा बड़ा हुआ, समझदार हुआ, तो अमीना ने उसे जो है वो नहीं बताया एक्चुअल वास्तविक स्थिति क्या थी कि दोनों उसके माता पिता नहीं थे, ऐसा नहीं बताया। हामिद को बचपन से ऐसा लगता था कि उसके पिता बाहर व्यापार के संबंध में गए हैं, कहीं ना कहीं व्यापार करने के लिए गए हैं, कहीं ना कहीं पैसा कमाने के लिए गए हैं और आएंगे, और उसकी माँ अल्लाह मियाँ के घर उसके लिए दुआएं लेने के लिए गई हैं। उसे लगता था कि जब उसके माता पिता लौटकर आएंगे तो उसके लिए ढेर सारा उपहार लेकर के आएंगे, खूब सारा पैसा लेकर के आएंगे, ये सोच रहा था। हामिद जीवन की हर मुश्किल परिस्थिति में यही सोचकर निपट लेता था कि जिस दिन उसके माता पिता उसके पास आएंगे तब वह अन्य बच्चों की तरह खुशी से रह पाएगा, उसे कोई चीज़ की तकलीफ नहीं होगी। जब हामिद ने अपनी दादी को चिमटा दिया, है ना, वो तो अपनी खुशी में मस्त था, उसे वास्तविक एक्चुअल स्थिति क्या थी वो नहीं पता थी। और जब वो दादी के लिए चिमटा लेकर के आया और दादी को जब उसने चिमटा दिया तो अमीना का दिल भर आया। उस समय अमीना ने ये कल्पना करी, सोची कि काश इस बच्चे को यदि पता चल जाए कि इसके माता पिता नहीं है तो इस पर क्या बीतेगी। काश वो सोचती है कि आज इसके माता पिता जीवित होते तो उसका जीवन कैसा होता। वह उस बच्चे के लिए अल्लाह से दुआएं करने लगी और खूब रोने लगी। वह भली भांति जानती थी कि हामिद के सर से माता पिता का साया हमेशा के लिए हट चुका है। यदि आज उसके माता पिता होते तो उसका भविष्य ऐसा नहीं होता। यही कारण था कि हामिद इस रहस्य से अनजान था और अमीना बड़े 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 आंसू गिराई जा रही थी। चलिए अगला प्रश्न, यदि हामिद की जगह आप होते तो क्या करते? हामिद ने मेले में जो समझदारी दिखाई थी उसके बारे में ये प्रश्न किया गया है। हामिद की जगह यदि मैं होता तो मैं इतना नहीं सोच पाता, इतनी समझदारी हाँ एक्चुअली होती नहीं है बच्चों में। हमें इस प्रकार लिखना है कि मैं ऐसा नहीं करता। मेले में बच्चों को ललचाने के लिए अनेक वस्तुएं मिलती हैं। यदि मैं हामिद की जगह होता तो अवश्य उन वस्तुओं को खरीदता, या तो मैं खिलौने खरीदता या फिर मैं मिठाई खरीदता, है ना, पैसे बर्बाद कर देता। मैं भी अन्य बच्चों की तरह खिलौने या कुछ खाने का ही लेता। प्रत्येक मेले का उद्देश्य यही होता है कि वह मेले में आए हुए बच्चों को अपनी ओर आकर्षित करें। मैं रहता तो मैं हामिद की तरह गहराई से नहीं सोचकर कुछ खाने या खेलने का सम, का सामान लेता। हामिद बहुत ही समझदार बच्चा था, इसलिए उसने पहले अपनी दादी के बारे में सोचा, न कि अपने बारे में। तो बड़ा समझदार बच्चा साबित हुआ हामिद। जनरली बच्चे ऐसा नहीं करते हैं।
अगला प्रश्न है दसवां, idgah kahani शीर्षक का औचित्य सिद्ध कीजिए। क्या इस कहानी को कोई अन्य शीर्षक दिया जा सकता है? चलिए देखते हैं। idgah kahani का शीर्षक बिल्कुल उचित है, जैसा कि इस कहानी में शुरू से अंत तक idgah के बारे में बताया गया है, है ना, पूरा का पूरा विवरण इसी बारे में है। तो मेरे ख्याल से यह शीर्षक बिल्कुल सही है। इस कहानी में हमें शुरू से idgah जाने के लिए लोगों के हरलोस, हरलो, हर्षोल्लास को दिखाया गया है। गांव के लोग कैसे idgah जाने के लिए बहुत ही प्रसन्न हैं और बच्चे भी idgah जाने के लिए अत्यंत उत्साहित नजर आ रहे हैं। जहाँ तक हामिद की बात की जाए, वह भी अपनी बूढ़ी दादी के साथ बहुत ही प्रसन्नता से रहता है। बूढ़ी दादी के पास ज़्यादा पैसा नहीं है, ज़्यादा तो क्या बिल्कुल कम पैसा है उसके पास, परंतु इस बात का हामिद पर कोई असर नहीं है। हामिद की दादी सिर्फ इस चिंता में है कि ईद जैसे त्यौहार पर खाने को क्या बनाएगी और मेला जाने के समय बच्चे को क्या देगी। किसी तरह हामिद की दादी ने कुछ पैसे का इंतजाम करके हामिद को मेला घूमने के लिए भेज दिया। मेले पहुंचने के बाद अन्य बच्चे खिलौना खरीदते हुए देखे हामिद का मन बिल्कुल भी नहीं ललचा। उसे पता था कि उसे कुछ ऐसी चीज़ें खरीदनी है जिसे वह हमेशा इस्तेमाल कर सके। हम भी देखें, बहुत ही समझदार बच्चा था। उसने जब मेले से चिमटा खरीदा तो वह समझ गया कि उसे चिंता ही लेनी है, चिमटा ही लेना है। उसकी दादी के हाथ रोज़ रोटी बनाते समय जलते थे, इसलिए उसने चिमटा लिया। घर आकर उसने वह चिमटा अपनी दादी को दिया। उसकी दादी को हामिद पर बहुत ही गर्व हुआ और वह खुशी के मारे रोने लगी। इसलिए यह शीर्षक जो है idgah, ये पूरा का पूरा इसी चारों तरफ घूमता है, तो इसका औचित्य सिद्ध होता है, है ना। इस कहानी का कुछ और भी शीर्षक जो है हो सकता था। कहानी का शीर्षक हामिद और उसकी बूढ़ी दादी, दादी के लिए चिमटा, हामिद और चिमटा, इस प्रकार के शीर्षक भी हो सकते थे, लेकिन ये शीर्षक जो है बिल्कुल उचित है। हामिद के चरित्र की कोई तीन विशेषताएं बताइए। आ, उस उत्तर है, हामिद के चरित्र में वैसे तो कई विशेषताएं हैं, परंतु इसकी तीन विशेषताएं बहुत ही विशेष हैं, वो इस प्रकार हैं। सबसे पहली तो है कि वो समझदार था। हामिद अपनी उम्र के बच्चों से अधिक समझदार हैं। वह दादी के दिए पैसों को समझदारी से खर्च करता है। उसके अतिरिक्त जब उसके मित्रों द्वारा उसे चिढ़ाया जाता है तो वह न घबराता है और न ही भागता है, बल्कि उसका बड़ी समझदारी से जवाब भी देता है। दूसरा है उसका विशेष गुण कि वो चतुर है। हामिद चतुर बच्चा है, समझदार बच्चा है, चतुर बच्चा है। वह अपनी कमी को चतुराईपूर्ण बातों से ढक देता है। उसके पास अन्य मित्रों के जैस के समान पैसा नहीं था, उसके पास मात्र तीन पैसे थे, बाकी के पास बारह पैसे पंद्रह पैसे है ना, ऐसे थे। अतः जब वे खिलौने खरीदते हैं और मिठाई खाते हैं तो वह उसके अवगुण बताकर स्वयं को बचा लेता है। वो बताता है कि मिठाइयों के क्या क्या अवगुण हैं। एक चतुर है इसलिए तो वो सब ऐसा बता बता पा रहा है, अन्यथा वो नहीं बता पाता। और अगला उसका गुण है कि भावुक और अपनों से प्रेम करने वाला है। हामिद भावुक है और वह अपनों से प्रेम करता है, वह अपनी दादी से प्रेम करता है, वह दादी की सुविधा के लिए चिमटा खरीदता है। यह उसकी भावुकता और उसके प्रेम का प्रमाण है। तो इस प्रकार ये इसकी तीन चारित्रिक विशेषताएं हो गई।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हामिद के अतिरिक्त इस कहानी के किस पात्र ने आपको सर्वाधिक प्रभावित किया और क्यों? तो देखिए साहब कि इस पाठ में हमें हामिद के बाद उसकी दादी के पात्र ने सबसे अधिक प्रभावित किया। दादी ऐसा पात्र है जिसमें ममता, बचपना, समझदारी, कर्तव्य निष्ठा इत्यादि गुण भरे हुए हैं। यदि बच्चों की दादी इतनी ममतामयी है तो बच्चे स्वयं ही जिम्मेदार और सद्गुणों से युक्त हो जाएंगे। यही कारण है कि हमें यह पात्र सबसे अधिक प्रभावित करता है। अगला प्रश्न, इस कहानी में लोक प्रचलित मुहावरों की भरमार है, जैसे नानी मरना, छक्के छूटना आदि। idgah kahani में इस प्रकार के बहुत से मुहावरों का प्रयोग हुआ है। इसमें आए मुहावरों की एक सूची तैयार कीजिए। तो इसमें और जो जो मुहावरे आए हैं उसकी सूची और उसका अर्थ हम यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। इस पाठ में प्रयुक्त मुहावरे इस प्रकार हैं, जैसे आंखें बदलना, इसका मतलब होता है मुकर जाना या धोखा देना। अगला है राई का पर्वत बनाना या राई का पहाड़ बनाना, मतलब यह छोटी बात को बड़ा बना देना। दिल के अरमान निकालना, इसका अर्थ होता है सारी इच्छाएं पूरी करना। दिल कचोटना अर्थ होता है दुखी होना। सिर पर सवार होना, इसका अर्थ होता है परेशान करना। बेड़ा पार होना, इसका अर्थ है समस्या हल होना। मुंह चुराना, इसका अर्थ होता है उपेक्षा करना। पैरों में पर लगना मतलब होता है बहुत अत्यधिक खुश होना। उल्लू बनाना यानी किसी को बुद्धू बनाना, मूर्ख बनाना। काम से जी चुराना मतलब है काम नहीं करना और काम को टाल देना। अगले कुछ और मुहावरे हैं। आंखों तले अंधेरा छाना, इसका मतलब होता है कुछ समझ में न आना। धावा बोलना यानी हमला करना। मुंह छिपाना अर्थात लज्जित होना, शर्मिंदा होना और जो है किसी काम के लिए जी चुराना। गर्दन पर सवार होना मतलब होता है अत्यधिक परेशान होना। पैरों पड़ना मतलब होता है खुशामद करना, किसी की चापलूसी करना। आग में कूदना, इसका अर्थ होता है जान की परवाह न करना, कठिन कार्य करने के लिए तैयार हो जाना। मुंह ताकते रहना यानी हैरान रह जाना। गर्मी दिमाग में चढ़ना, इसका मतलब होता है घमंड हो जाना, किसी बात का गर्व हो जाना। माटी में मिल जाना, समाप्त हो जाना, नष्ट हो जाना। छाती पीटना यानी विलाप करना, मौका हाथ से निकल जाने के बाद दुख व्यक्त करना। गदगद होना यानी प्रसन्न होना। तो इस तरीके से ये हमारा आज का चैप्टर कंप्लीट हुआ। मैं आशा करता हूँ कि ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, अपने मित्रों के साथ भी इसे शेयर करिए और पास में स्थित बेल बटन को अवश्य प्रेस करिए ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए और नेक्स्ट वीडियो में लेकर के तुरंत ही आपके लिए आऊँगा जल्दी ही, तो wait for the next video. Thank you all of you. Thank you.